तो मोटू की आवाज में कैसे तारीफ करोगे रवसा की?
क्या बात है Ravindra Singh Bhati जी, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आपके बारे में सुन करके। मुझे आप बहुत अच्छे लगते हैं और मैं तारीफ क्या करूं, मेरे पास तारीफ के लिए शब्द नहीं है, शब्दों की कमी है।
मोटू का सिर्फ एक ही डायलॉग है जो कि मोटू हर समय यूज़ करता है, वही है ये डायलॉग।
अरे पतलू, जल्दी से समोसे ले आओ, बहुत जोर की भूख लगी है। खुशबू।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। काफ़ी कमेंट्स आई, कमेंट्स के अंदर आपका ये भी कमेंट्स था कि सुदेश जी एक बार आप वापस जाइए, और जिस बच्चे के साथ मैं बैठा हूं उस बच्चे का नाम रामदेव है, दृष्टिबाधित बच्चा है। टैलेंट ये है कि ये अलग-अलग पात्रों की आवाज़ बड़े आसानी से निकालता है। जो 12.1 मिलियन का जो प्यार मिला इंस्टाग्राम पे, वो Motu Patlu की आवाज़ पे आप सब ने इसे प्यार दिया। दो तीन कमेंट्स पढ़ रहा था। पहला कमेंट मुझे याद आता है एक भाई का, जिसने ये कहा कि ये ढोंग कर रहा है, इसके घर वाले ढोंग कर रहे हैं, बाकी असलियत में तस्वीर कुछ अलग है। उसको काफ़ी लोगों ने जवाब भी दिया था। और अगर आपके भी घर में अगर कोई ऐसा ढोंग कर रहा है तो मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं वहां तक पहुंचूंगा। सेकंड कमेंट्स था कि आप उसके पास वापस जाइए और इसका यूट्यूब, फेसबुक और इंस्टा, ये तीन चीज़ें इसकी ऑन करवाइए, ताकि एक, अ, इस बच्चे के लिए आजीविका का साधन हो सके। आज वापस उसी आपकी कमेंट्स को रीड करते हुए मैं आया हूं और आज इनके परिवार वालों को सलाह देके जाऊंगा कि अगर आप YouTube and Facebook and Insta अगर आप इसका ग्रो करते हैं तो कम से कम इस घर बैठे इस बच्चे के लिए एक लाख रुपए प्रति महीना वहां से आ सकता है। एक मेरे पास अमेरिका से कॉल आया था, बहुत बहुत आभार, thank you so much. आप लगातार मुझे देखते हो यूएसए से, मूलतः आप इंडिया के हो और राजस्थान से हो। आपने भी ये सलाह दी थी कि अगर इस बच्चे का फेसबुक पेज बना दिया जाए तो ये बेस्ट कॉमेडी कर सकता है और बेस्ट कॉमेडी के आधार पर लाखों रुपए की इनकम ये घर बैठे बच्चा पा सकता है। आपका सजेशन भी मैंने रखा और इन, इन तक है, इनके फूफा जी हैं जो अपने को यहाँ पहुँचाने वाले हैं, आप तक रखा। तो ये सारे सजेशन मेरे दिमाग में हैं। आज इस परिवार से वापस मिलने के लिए आया हूँ, कारणवश बीच में मैं प्रेजेंट नहीं हो पाया था। ये वही वायरल बच्चा है जिस बच्चे को हमने पिछली बार एक गुमनाम जिंदगी में देखा, लेकिन धीरे-धीरे उस इंटरव्यू के बाद में क्या फ़र्क पड़ा, क्या इसकी फैन फॉलोइंग में फ़र्क पड़ा, इस बच्चे की जुबानी जानेंगे। और इसके बाद में सबसे बड़ा जो जिसको दुख होता है वो दुख एक माँ को हो सकता है। तो पिछली बार माँ साथ में नहीं थी, लेकिन आज वो माँ भी साथ में है जिस माँ ने इस बच्चे को जन्म दिया है। अब ये बताएंगे कि ये बच्चा ढोंग कर रहा है या क्या कर रहा है। तो सबसे पहले तो रामदेव, आप कैसे हो? उस इंटरव्यू के बाद में आपकी ज़िंदगी में क्या बदलाव आया?
बहुत बदलाव आया, बहुत फ़ैन फॉलोइंग मिली मुझे। सब लोग कहते थे क्या बात है, मतलब आप जो है मतलब बहुत अच्छा लगा मुझे कि इतना मतलब मेरा बढ़ा प्रचार, बहुत अच्छी फीलिंग आ रही थी मेरे को।
हम्म। अगर आपका यूट्यूब एंड फेसबुक इंस्टा अगर ऑन हो जाए तो आप क्या कहना चाहेंगे? इंस्टाग्राम अकाउंट आपका रामदेव गहलोत ऑफिशियल है, फॉलो कर लें भाई बच्चे को अगर फॉलो नहीं किया है तो।
हाँ जी बिल्कुल।
और नेता कौन सा बढ़िया लगता है? मैंने अभी ऑफ कैमरा मैंने सुना कि आपको Ravindra Singh Bhati, जिनको प्यार से रवसा कहते हैं, वो बड़े पसंद है आपको,
हाँ जी बिल्कुल, बहुत पसंद आए वो, बिल्कुल।
बहुत पसंद आए।
हाँ जी।
तो उनकी अगर तारीफ करनी हो या उनकी बुराई करनी हो, बुराई करोगे या तारीफ करोगे?
तारीफ ही करूँगा।
तो मोटू की आवाज में कैसे तारीफ करोगे रवसा की?
क्या बात है Ravindra Singh Bhati जी, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आपके बारे में सुन करके। मुझे आप बहुत अच्छे लगते हैं और मैं तारीफ क्या करूं, मेरे पास तारीफ के लिए शब्द नहीं है, शब्दों की कमी है।
थोड़ा खुल के, थोड़ा और खुल के बोलोगे। मैं रामदेव वही रामदेव ढूंढना चाह रहा हूं जो रामदेव पिछली बार मुझे मिला था। मुझे आज लग रहा है कि वो रामदेव कहीं खो सा गया है। मैं वही हूं, Sudesh Rajasthani मेरा नाम है, मैं वही इंसान हूं।
बिल्कुल।
कैमरा के पीछे उस दिन शख्स कुछ और था, लेकिन आज उससे भी बेहतर शख्स है मेरे पास।
हाँ बात।
Ravindra Singh Bhati जी, मैं तो आपको यही कहना चाहता हूं कि मैं आपकी तारीफ क्या करूं, मेरे पास शब्द नहीं है, मुझे आप बहुत अच्छे लगते हैं।
मोटू की आवाज में ही आप मोटू की आवाज कंटिन्यू रखेंगे, मैं आपसे प्रश्न कर रहा हूं, ठीक है? Ravindra Singh Bhati को रोकने के लिए बॉलीवुड स्टार आए, उसको रोकने के लिए पूरा का पूरा बॉम्बे आ गया, एक 26 साल के लड़के को हराने के लिए। तो आप क्या इस पर क्या कमेंट करोगे? मोटू की आवाज, अगर मोटू इस पर कोई कमेंट करना चाहेगा तो क्या करेगा?
देखिए, चाहे कितनी भी अड़चन आ जाए, मतलब उन्हें कोई भी रोकने की कोशिश करे, लेकिन अगर जीतेंगे तो वही
जीतेंगे तो भाई, क्या बात है। <laughs> और यही जेठालाल कहे उनको कोई संदेश दे तो।
अरे मैं तो कहता हूँ कि अगर जीत जाए तो एकदम मज़ा आ जाए और मन एकदम वो प्रफुल्लित हो जाए एकदम, अगर जीत जाए तो।
अच्छा, और अय्यर?
क्या बात है, अगर आप जीत जाए तो हमको बहुत अच्छा लगेगा, बहुत खुशी हो गया, हम बहुत अच्छा फील करता है।
रा, राजकुमार किस अंदाज में पेश करेंगे इसको?
हमें बहुत ही अच्छा लगेगा जब आप चुनाव जीत जाएंगे।
क्या बात है, आज नर्वस लग रही हो कुछ हाँ?
नहीं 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 नहीं, कुछ नर्वसता नहीं है।
मैं आपकी मोटू की आवाज़ का बहुत तगड़ा फ़ैन हूँ।
हाँ जी।
मोटू की आवाज़ में आप कुछ डायलॉग जो आपको हमेशा याद आता हो, हमेशा आपके रग रग में हो, फिर आपके मम्मी के पास जाऊंगा मैं।
मोटू का सिर्फ एक ही डायलॉग है जो कि मोटू हर समय यूज़ करता है, वही है ये डायलॉग।
अरे पतलू, जल्दी से समोसे ले आओ, बहुत जोर की भूख लगी है। खुशबू।
क्या बात है, क्या बात है। चलिए मम्मी हैं, मम्मी से बात करूंगा, उसके बाद फूफा जी है इनके, वहां तक लौटूंगा। मम्मी, आपने इनका पिछला इंटरव्यू देखा?
हाँ देखा था।
उस इंटरव्यू में शायद मैं ही था।
हाँ आप थे।
मैं ही था क्या? अच्छा, ये सोच रहे हैं कि हाँ थे।
पर उस टाइम हम यहाँ नहीं सूरतगढ़
अरे आको नहीं आयोड़ा है।
वीडियो देख के कैसा लगा आपको?
बहुत अच्छा लगा।
सूरतगढ़ में रहे
इसके बाद में इसका कुछ बदलाव, सूरतगढ़ में रहते हैं आप?
हाँ मैं सूरतगढ़ रहती हूँ इसके
ठीक है,
पर मजदूर
पापा
वहां से भी मेरे पास काफी कॉल आए थे सूरतगढ़ से भी।
इसके पापा भी सूरतगढ़ रहते हैं।
ठीक है, कैसा लगा पापा को, कैसा लगा? मतलब एक बच्चा है, दृष्टिबाधित बच्चा है, लेकिन बहुत कुछ कर सकता है।
बहुत अच्छा डायलॉग लगा इसके बोलने का और आप आई इसलिए वो बहुत
नहीं, बच्चा है, टैलेंटेड बच्चा, ये तो आप मानते हैं।
हाँ।
इस बच्चे को सिर्फ पुशअप चाहिए।
है तो कुछ भी चाहिए प्यार चाहिए इनको तो और कुछ नहीं चाहिए।
छुपा रहा है, मतलब कह रहा हूं ना। हाँ। हाँ।
बोलो बता देना।
देखो उस दिन ऐसा था कि मैं पानी पूरी वहाँ खाने गया, तो मतलब पानी पूरी मतलब गंगा शहर गया था पानी पूरी खाने, तो वहाँ पर पानी पूरी खाने के बाद जो है उन्होंने कहा आपको कहीं देखा देखा लग रहा है, क्या आपको इंटरव्यू में देखा है?
कहाँ? हम्म। हम्म।
फिर उन्होंने ये तक कह दिया कि मैं पैसे नहीं लूँगा।
क्या बात है,
फ़ैन मतलब बहुत अच्छा लगा मुझे, मतलब फ़ैन फ़ैन उनको मतलब फ़ैन फॉलोइंग मेरी बहुत अच्छी रही।
बहुत अच्छा लगा,
मतलब उन्होंने कहा कि
क्या बात है। हैं जी,
टैक्सी वाले की ओळख ले ने।
टैक्सी वाला ओळख है
हाँ टैक्सी वाली ओळख है।
थाने किया लगे हैं?
हाँ बढ़िया लगे दादाजी बहुत ही बढ़िया काम कर गया सिखाया गया।
दादाजी की बात मैं करना चाहूंगा, दादाजी की कुछ आप यादें बता सकते हो?
दादाजी की यादें तो बहुत अच्छी अच्छी यादें थी। उन्होंने मुझे सबसे ज़्यादा प्यार दिया, मतलब एक ज़-, ज़-, मेरे घर वालों को एक ज़िम्मेदारी सी देते थे, मेरा ध्यान रखे मतलब। और दादाजी ने मुझे हारमोनियम दिलाया था और दादाजी मेरा मेरे गुरु बना के फिर एक्सपायर हो गए।
हम्म। चलिए, रामदेव होनी को कौन टाल सकता है, लेकिन बेटर है कि आप मतलब बहुत ही, अ, शानदार, अ, प्रतिभा है आपकी, निखरी है प्रतिभा।
हाँ जी सही है। हाँ जी
अंतिम, अ, चरणों में मैं आपसे एक बात पूछना चाहूँगा Ravindra Singh Bhati के लिए, जो आप बड़े फ़ैन हैं Ravindra Singh Bhati के और चाहते भी हैं कि Ravindra Singh Bhati आगे बढ़े जैसा आप बढ़ रहे हैं, तो, अ, कि Ravindra Singh Bhati को आपने अभी तक देखा नहीं, वो भी आपकी तरह एक जंग लड़ रहे हैं, आपकी तरह एक युवा है, तो आपको क्यों अच्छे लगते हैं, क्या वजह है?
हाँ जी जी जी। जी नहीं अच्छा। जी। देखो जो मतलब Ravindra Singh Bhati जी बहुत अच्छे हैं और इसलिए अच्छे लगते हैं क्योंकि देश के लिए बहुत कुछ करना बहुत बड़ी बात है, वो भी इस उम्र में।
इस उम्र में? देखिए सबसे बड़ी बात यह है, मैं Ravindra Singh Bhati का बार बार जिक्र क्यों कर रहा हूं, क्योंकि 26 साल की उम्र में, महज 26 साल की उम्र में बहुत बड़ा काम किया है। और यहाँ एक दृष्टिबाधित बच्चा है जो Ravindra Singh Bhati को शायद देखा नहीं है, सुना होगा, लेकिन फिर भी उनके काम का इतने, इतना बड़ा है जो एक फैन है। तो रामदेव, आपको मैं वापस सजेस्ट करना चाहूँगा कि आप अपना यूट्यूब शुरू करें, लोग आपका इंतज़ार कर रहे हैं।
हाँ जी। हाँ जी, शुरू करेंगे बिल्कुल। हो रखा है, शुरू हो रखा है रामदेव गहलोत ऑफिशियल नाम से।
शुरू कर रामदेव गहलोत से आप इनको सपोर्ट करें भाई, जितना हो सके इनको सपोर्ट करें। और ये रामदेव है, रामदेव गहलोत ऑफिशियल नाम से आपको यूट्यूब भी मिल जाएगा और अड़सठ वीडियो हैं और एक हज़ार सब्सक्राइबर हैं। तो प्लीज़ हम्बल रिक्वेस्ट है, इस बच्चे को आप मोटिवेट करें और वहाँ जा कर के सब्सक्राइब भी करें। तो रामदेव गहलोत, बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके, thank you.
हाँ जी।
आपका घर आपका घर ढूंढने की बहुत बार कोशिश की लेकिन मैं नाकाम रहा और आपके फूफा जी के नंबर मेरे से डिलीट हो चुके थे, लेकिन अचानक एक दिन मुलाकात होती है और उस मुलाकात के बाद में पूरे स्कूल के सामने आपके फूफा जी की छाती को गदगद करवाया मैंने आपके नाम से, और उन बच्चों के सामने काफ़ी आपके नाम की तालियां बजी।
मुझे भी बहुत अच्छा लगा।
तो आप ज़िंदगी में यूं ही तरक्की करे, करते रहें, आगे बढ़ते रहें। तो ये था रामदेव गहलोत, जिससे मेरी सेकंड मुलाकात हुई है। मुलाकातों का दौर तो यूं ही चलता रहता है, परंतु कुछ मुलाकातें ऐसी होती है जो दिल और दिमाग में बैठ जाती है, जैसा कि ये इस बच्चे के लिए एक सपोर्ट बनता है। आप सपोर्ट करें, क्योंकि हो सकता है कि आप भी किसी टैलेंट को अपने आसपास देख रहे हों। आभार, धन्यवाद, नमस्कार, सलाम।